हमें अपनूने लूटा गैरों में कहां दम था हमारी कस्ती वहीं डूबी जहां पानी कम था तेरी बेवफाई का गम तो नहीं मगर तू बेवफा है ये दुख भी कम नहीं ये वो लाइने हैं जो बिहार के सबसे बड़ी पार्टी आर जे डी के मुखिया और बिहार के पुर स्टेट के समय आरुजीडी के तीन विधाएक ने पेजसवी यादव का मानूव क्त बदल दीया जसबात बदल दिया और नोर तेस्वीineaदव का दावे के साथ बोला गया खेला खेला होना बागी है कब उनके लिए ही सह और मात खेल साबित हो गया ये शायद अभी तक वो भी समझ नहीं पाए होंगे दरसन कल बिहार में फ्लोर टेस्ट हुआ यानि बहुमत परिक्षन और इसके शुरू होते ही और जिससे साफ हो गया कि आने वाले समय में किसी भी कीमत पर बिहार में जेडियू बीजेपी सरकार नहीं गिर सकती है और साथ ही और जिए डी के लीड वाले महागट बंधन को अब विपक्ष में बैठ कर संतोश करना पड़ेगा वो बात अलग है कि एंडिय के पास टेस्ट से पहले से बहुमत का आंकडा था लेकिन सबसे बड़ी खबर तो ये रही कि किसी को यकीन ही नहीं हो रहा था कि तेजस्वी यादव को धोखा देने वाले उनके सबसे करीब होंगे और ये तीन बड़े चेहरे होंगे जिसमें एक चेतन आनंद जो बिहार के बाहुबली नेता आनंद मोहन के बेटे दूसरे सुर्य गड़ा से वरिष्ट विधायक प्रलाद यादव और तीसरा बाहुबली आनंद मोहन की पतनी और मुकामा से विधायक नीलम देवी शामिल है और सबसे बड़ी बात इधर से सब पॉलिटिकल ड्रामा हुआ और इसी के साथ ही एक बहस भी छड़ गई कि RGD और तेजस्वी के साथ ठीक वहीं हुआ जो उन्होंने AIM-IM के मुकिया ओवेसी की पार्टी के विधायक के साथ किया था यानि जैसे को तैसा इसमें कोई मोरल एथिक्स की बात नहीं है खेर अब तो पॉलिटिक्स में इन सब बड़ी चीजों के लिए जगह है भी नहीं बता दें RGD ने 2020 में AIM-IM के चार विधायक को तोड़ कर अपनी ओर कर लिया था वैसे आपको जानकारी के लिए बता दें फ्लोर टेस्ट में नितीश सरकार के पक्ष में 129 वोट पड़े थे तो वहीं RGD स्पीकर को हटाने में 125 वोट पड़े लेकिन यहां भी यह खेला हो गया क्योंकि सत्ता पक्ष के भी 5 विधायक फ्लोर टेस्ट में गायब रहे लेकिन इससे कोई खासा फर्क नहीं पड़ा है पुर्वांचा लाइफ की ऐसी ही लेटिस और चटपटी अपडेट्स और गॉसिप के लिए बने रहे है अपने फेवरिट चैनल पुर्वांचा लाइफ के साथ